नेने टेकनिकल वीडियो देखने के लिए शुषमीता टेक रिविवीव चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्ते दोस्तों मैं सुषमीता और सुषमीता टेक रिविवीव चैनल में आपसब कर स्वागत है तो कैसे है आप लोग Recently Motorola ने इंडिया में लांच कर दिया है Moto Edge 20 Fusion Mobile इस Mobile में आपको क्या क्या विजर्स मिल रहा है चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में इस Mobile में आपको मिल रहा है 6.7 इंच Full HD Plus AMOLED पंच होल डिस्प्ले इस डिस्प्ले के रिफ्रेश रेट है 90Hz इसमें HDR10 Plus देखने को मिल जाएगा इसमें DC IP3 का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा यह Mobile IP52 Splash Proof है यानि थोड़े से पानी या तेल के छीटे से इस Mobile में कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस Mobile के थिकने से 8.25 mm और इसका वज़न है 185 ग्राम इस Mobile में आपको Android 11 Operating System Stock Android के साथ देखने को मिल जाएगा इस Mobile में आपको 5000 इमीच का बैटरी 30 Watt Fast Charger के साथ देखने को मिलेगा इसका अलावा Type-C Charging Port 3.5 mm Headphone Port देखने को मिल जाएगा सिक्यूर्टी के अगर बात करें तो इस Mobile में आपको Side Mounted Fingerprint Scanner और Face Unlock की सिक्यूर्टी सिस्टम देखने को मिलेगा इस Mobile आपको दो Color Variant में देखने को मिलेगा Cyber Tail और Electric Graphite इस Mobile में आपको 108 Megapixel का Triple Camera देखने को मिलेगा इसका जो Primary Lens है वो है 108 Megapixel का और 8 Megapixel का Ultra Wide Angle प्लास Macro Lens और 2 Megapixel का Depth Sensor देखने को मिल जाएगा इस Camera के साथ आप 30fps में 4K वीडियो शूट कर सकते हैं इस Mobile के Front में आपको 32 Megapixel का Selfie Camera देखने को मिल जाएगा प्रोसेसर के अगर बात करें तो इस Mobile में आपको Media Deck Dimensity 800U Processor देखने को मिलेगा यह है एक 7NM OctaCore Processor और इसका Maximum Clock Speed है 2.4 GHz यह Mobile एक 5G Mobile है इस Mobile में आपको Hybrid Sim Slot देखने को मिलेगा यानि एक SIM और एक Memory Card या दो SIM आप इस Mobile में अटाच कर सकते हैं यह Mobile आपको दो Storage Variant में देखने को मिल जाएगा 6GB 128GB Variant का दाम है 21,499 रुपीज और 8GB 128GB Variant का दाम है 22,999 रुपीज तो कैसा लगा यह वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताना और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक Like जरूर करके जाना तो आज के लिए इतना ही अगले वीडियो में फिर से कोई नए गैजिट के साथ आपसे मुलकात होगी तब तक के लिए Bye